बलशाली मंगल का गोचर हो रहा है तुला राशि में। ज्योतिष में मंगल को एक विशेष स्थान प्राप्त है। तीन अक्टूबर 2023 को तुला राशि में गोचर करने जा रहे हैं मंगल। और मंगल अगर अच्छे तो आपके जीवन में आपका सब कुछ अच्छा, क्योंकि मंगल ताकत है, एनर्जी है, और जिसके अंदर ताकत है, जिसके अंदर एनर्जी है, उसकी मुट्ठी में दुनिया है। तो अब ये मंगल जब तुला राशि में जाएँगे तो फिर आपकी राशि को क्या देंगे क्या नहीं देंगे, ये आप जानना चाहते हैं तो बिल्कुल जानिए। ये जो जानकारी मैं दे रहा हूँ ये चंद्र राशि पर आधारित है और आप लोग को अगर वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को दबाएं, फेसबुक और इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो करें। हम बात करते हैं आपकी राशि की, कुछ उपाय भी बताऊंगा तो ध्यान से पूरा वीडियो सुनिएगा। कुंभ राशि के जातकों के लिए मंगल आपके तीसरे और दसवें भाव के स्वामी हैं और नौवें घर में गोचर कर रहे हैं, यानी भाग्य भाव में। भाग्य भाव यानी देवगुरु बृहस्पति का भाव का घर, नौवां घर पिता का है, गुरु का है, भाग्य का है। तो मंगल का गोचर आपके लिए क्या बता रहा है कि धर्म और अध्यात्म से आपको जुड़ना पड़ेगा। यह समय उच्च शिक्षा के लिए बहुत अच्छा है। कुंभ राशि के जातक जातकाओं को बेहतर प्रदर्शन करेंगे, वो अपनी पढ़ाई लिखाई में मेहनत करेंगे और भाग्य का सपोर्ट मिलेगा, आपका भविष्य सुरक्षित हो जाएगा। इस बात की एक पक्की बात है कि आप काम के सिलसिले में कोई लंबी दूरी की यात्रा देश में या विदेश में कर सकते हैं। भाई बहन के साथ यात्रा हो सकती है, आपके जो कजिन भाई बहन उनके साथ मिलना जुलना हो सकता है, तीर्थ स्थल जा सकते हैं और आप काम काज के लिए, बिजनेस के लिए, व्यापार के लिए भी दूर जा सकते हैं। मंगल आपकी नौकरी में परिवर्तन भी करवा सकते हैं। आप इस नौकरी से हटाकर उस नौकरी में लगवा दें, उस व्यवसाय से उस व्यवसाय में करा दें, या नौकरी वाले जो लोग हैं वो बिजनेस करने लगे, बिजनेस वाले नौकरी करने लगे, क्योंकि साढ़े साती चल रही है, जिनकी दूसरी साढ़े साती चल रही है वो लोग के लिए प्रबल संभावना है। नौवां घर में बैठकर मंगल आपके के बारहवें भाव, तीसरे भाव और चौथे भाव को देखेगा तो मंगल तुला राशि में होने से आपके खर्चों में थोड़ी सी वृद्धि करा देगा, कोई यात्रा वगैरह होगी। अब सावधान रहिएगा कि मंगल गुस्से की कारक हैं, तो गुस्सा मत करिएगा, लड़ाई मत करिएगा, झगड़िएगा नहीं, वाहन ठीक से चलाइएगा, नहीं तो खर्चे उल्टे सीधे भी हो सकते हैं जो आपको पसंद नहीं आएंगे, तो ध्यान रखिएगा। मंगल की दृष्टि तीसरे घर पर होगी तो आपके आत्मविश्वास में बढ़ोतरी होगी, आपका संचार कौशल भी प्रभावी होगा, आप थोड़े से गुस्सैल भी हो सकते हैं, आक्रामक भी हो सकते हैं।
आपको इससे बचना होगा। गुस्सा, आक्रामकता, लड़ाई झगड़ा अपने दिमाग पर हावी मत करिएगा, जुबान को मीठी रखिएगा। दूसरों से बातचीत करते समय सुनिएगा, समझिएगा, फिर बोलिएगा। मंगल आपके चौथे भाव को देख रहे हैं तो परिवार में भी थोड़ा आप घर वालों से भी लड़ झगड़ सकते हैं, जिसकी वजह से घर का माहौल बिगड़ सकता है। और माता जी से लड़िए झगड़िएगा नहीं, माता जी की सेहत का ध्यान रखिएगा। मंगल जब आप फालतू सोचने लगेंगे, उल्टा सीधा कर लेंगे तो खराब हो जाते हैं, लड़ाई करा देते हैं। नवा घर बृहस्पति का है और मंगल यहाँ पर वैसे तो आराम से बैठते हैं, क्योंकि बृहस्पति एक बुजुर्ग ग्रह हैं, बड़े ग्रह हैं। मंगल एक जवान लड़का है, तो बड़े व्यक्ति जो होते हैं, बुजुर्ग हमारे जो होते हैं, वो कहते हैं बेटा शांत रहे, गुस्सा नहीं कर, आराम से बैठ, ठंडा पानी पी। तो ऐसे ही देवगुरु बृहस्पति भी मंगल को कहते हैं मेरे प्यारे बच्चे प्यार से बैठ जाए, गुस्सा उस्सा मत कर। वही बात मैं भी आपको समझा रहा हूँ। तो मंगल यहाँ पर क्या कहते हैं, नहीं मैं अकेले सब काम कर लूंगा। एक इंसान बच्चा होता है ना, जवान बच्चा, तो कहता है अरे मुझे किसी की जरूरत नहीं, मैं अकेले कर लूंगा, मैं तो अभी जवान हूँ। तो मंगल भी ऐसे ही रिएक्ट करते हैं। मंगल अपनी एक सोच के साथ चलेगा। तो इस समय जो लोग जवान लोग हैं, जो लोग सत्ताईस अट्ठाईस साल की उम्र में, वो कहते हैं अरे मैं, हम, हमें सब पता है, आपको बताने की जरूरत नहीं, ऐसे ही कहते हैं, ऐसे यही। तो ऐसे में कई बार क्या होता है कि जो जवान बच्चे हैं या जो भी किसी भी उम्र के लोग हैं, वो लोग किसी की सलाह नहीं लेते और सलाह नहीं लेते और अपने दिमाग से काम कर लेते हैं। तो कई बार तो तीर निशाने पे बैठ जाता है और कई बार तीर हट भी जाता है। तो सलाह लेकर काम करिएगा अपने बड़े बुजुर्गों की। आप भाग्यशाली होंगे, आप कम उम्र में नौकरी में, व्यापार में तरक्की प्राप्त कर लेंगे। कार्यस्थल में जो सफलता चाहिए, पढ़ाई में, लिखाई में जो सफलता चाहिए, वो कम वक्त में मिल जाएगी। बस शर्त यह है कि देवगुरु बृहस्पति यानी आपके पिता, आपके जो भाई, आपके जो बड़े लोग हैं, उनका आशीर्वाद और उनकी सलाह जरूर मानिएगा जहां पर वो सलाह देते हैं। अगर कंफ्यूजन है, दिमाग काम नहीं कर रहा, तो उनकी सलाह ले लीजिएगा। जिद मत करिएगा कि मैं ही सब कुछ जानता हूं। और आप जब सलाह ले लेंगे तो सभी समस्याओं का समाधान आपको मिल जाएगा। और आपके विचार, आपकी तेजी और आपके घर के बड़े लोगों का संयम, दोनों मिलकर आपको दुनिया जितवा देंगे। यानी आपके जो घर के बड़े बुजुर्ग हैं, वो उन, उनकी, उनका अनुभव, उनका पेशेंस, उनका जो उन्होंने जिंदगी में कमाया है, वो सीख और आपका जोश अगर मिल गया तो आप हर लड़ाई जीत लेंगे, जो किसी विषय की क्यों ना हो। लेकिन अगर आप सिर्फ कहेंगे कि मैं ताकत से जीत लूंगा तो नहीं जीत पाएंगे। तो आपको बड़ों का अनुभव भी चाहिए। नौवां घर लंबी यात्रा का है, साहसिक चीजों का है, यात्राएं होंगी, घूमने फिरने की होंगी, काम धंधों की होंगी, यात्राओं के शौकीन भी हो सकते हैं, समाज में सम्मान भी मिलेगा। आप अपनी जो चाहते हैं मंजिल उस तक पहुंचेंगे, लेकिन बुद्ध, लेकिन मंजिल में तब पहुंचेंगे जब बुद्धि का प्रयोग करेंगे। और बुद्धि क्या है? गुरु, ज्ञान। तो ज्ञान आपको चाहिए, और अभी अगर आपके पास ज्ञान नहीं है तो बड़ों का ज्ञान ले लीजिएगा। ये वीडियो जो मैं बना रहा हूँ, आप सारी वीडियो देख लीजिए। मेरी वीडियो और उनकी वीडियो में सिर्फ यही फर्क होगा कि मैं आपको सत्य बता रहा हूँ और साथ ही साथ मैं आपको आगे बढ़ने का रास्ता भी बता रहा हूँ। मंगल मित्र बृहस्पति के घर में है, तो आपको बड़ों से मदद और आशीर्वाद मिलेगी और उनके द्वारा मिलेगी मदद, उनके द्वारा दी गई सलाह ही आपका बेड़ा पार लगाएगी। आपके भाई की पत्नी, अगर आपके जो बड़े भाई हैं उनकी शादी हो गई तो उनकी जो पत्नी है उनका आशीर्वाद लीजिएगा, उनसे रिश्ते अच्छे रखिएगा, बहुत ही अच्छा रहेगा। आमतौर पर 28 साल की उम्र के जो भी लोग हैं उनको सफलता मिलनी शुरू हो जाएगी। जो भी अपने 28वें साल में चल रहे हैं उनको जो भी उन्होंने सफलता पानी है वो मिल जाएगी। और जो उम्र में छोटे हैं उनको भी मिलेगी, लेकिन 28 साल वालों को तो 100% मिलेगी अगर वो सही से प्रयास करते हैं तो, और उनका मंगल अच्छा है तो। जो भी लोग आर्मी में हैं, फौज में हैं या डिफेंस में हैं, या जो भी लोग हथियारों का बेचने का काम करते हैं, वो लोग का समय अच्छा है। जितना मंदिर में मत्था टेकेंगे, बड़ों का आशीर्वाद लेंगे, यकीन मानिए सब कुछ मिल जाएगा आपको बैठे बिठाए। जितना वहम करेंगे, जितना पिता से झगड़ा करेंगे, जितना धर्म से दूर होंगे, उतनी ही तरक्की आपकी जीरो हो जाएगी। एहसान मानिए, भाई से मदद मिल सकती है, आपसे ज्यादा आपके अपने अमीर हो जाएंगे, ये भी आप देखेंगे। जितना परिवार से, बड़ों से, धर्म से दूर जाएंगे, उतना सफलता से दूर होते चले जाएंगे। जितने भी लोगों का मंगल खराब होगा उनकी जेब में एक रुपया पड़ा होगा, लेकिन घमंड बहुत होगा। जो भी लोग घमंडी लोग होंगे और जो लोग गप मारेंगे, मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा, उन सबका मंगल खराब है, उन्हें कुछ नहीं मिलेगा। जो लोग भी बड़े बुजुर्गों की सलाह नहीं मानेंगे, अपने मंगल को मजबूत नहीं करेंगे, उनकी पढ़ाई लिखाई ऐसे ही चलेगी। एक लाल रंग का रुमाल अपने पास रखें, मंगलवार के दिन हनुमान जी को सिंदूर चढ़ाएं, अपने दादाजी, पिताजी, संत साधु का आशीर्वाद लें, अपने बड़े भाई की बात सुनें, अपनी भाभी से अच्छा व्यवहार रखें, नास्तिक ना बने, धर्म स्थान पर चावल, गुड़ और दूध का दान करें, आपके घर में जो मेहमान आए उनका स्वागत करें, मेहमानों को खाने के बाद मिठाई खिलाएं और मंगलवार के दिन हनुमान जी के मंदिर में जाएं और उनका आशीर्वाद लें, लड्डू वगैरह चढ़ाएं। फिर मैं कह रहा हूं कि अगर आपने धर्म का सहारा लिया, अपने बड़े बुजुर्गों का सहारा लिया, कुंभ राशि वालों साढ़े साती भी चल रही है, इस बात का भी ध्यान रखिएगा, तो ये मंगल आपको भाग्य के भरोसे सब कुछ दिलवा देंगे। और आपकी राशि के स्वामी जो शनि हैं, शनि इस समय कुंभ राशि में बैठे हुए हैं और कुंभ राशि भी धर्म को दिखाती है, इस बात को भी ध्यान रखिएगा।
तो अगर सफलता चाहिए तो सिर्फ आपकी अकड़, आपकी ताकत काम नहीं आएगी। हर वो लड़ाई जो लड़ाई, जो भी लड़ाई इस दुनिया में हुई है, जो जीता है ना, वो सही रणनीति से और अपने जो सही सलाहकार होते हैं उनकी सही सलाह से ही लड़ाई जीती गई है। ताकत से कभी लड़ाई नहीं जीती गई। तो ये समय है भाग्य का सपोर्ट लेने का, ये समय है अपने बड़ों के बताए द्वारा के द्वारा बताए गए रास्ते पर चलकर सफलता पाने का। वो बड़ा कोई भी हो सकता है, कोई भी। अगर आपकी जन्म कुंडली में सितारे कमजोर हैं तो उसे सही अभी करिए, अभी तुरंत फोन मिलाइए, अपॉइंटमेंट बुक कराइए। यकीन मानिए आप आधा जीवन अपना बुरे सितारों के साथ बिताकर अपने अच्छे खासे जीवन को बर्बाद कर चुके हैं। अगर अब भी आपकी आंख नहीं खुलती है तो भगवान भी आपसे यही कहेगा कि मैंने तो तुम्हें सौ वीडियो, हजारों वीडियो दिखाए, पचासों पंडितों ने कहा अपनी जन्म कुंडली की जांच कराओ, तुम किसी के पास भी नहीं गए, इतना सुनने के बाद भी नहीं गए, क्योंकि जो हजारों पंडितों की वीडियो देखी तुमने, उनको बुलवाने वाला भी मैं ही हूँ और तुम्हें सुनवाने वाला भी मैं ही हूँ, लेकिन तुमने अभी तक नहीं सुना, तो मैं क्या करूँ? अब मेरे पास मत आना। सुधारिए अपने सितारों को। अगर सुधरे हुए हैं तो आप जिंदगी में सफल जरूर होंगे। नमस्कार।